नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel में। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उन सभी बिगनर्स के लिए जो jpsc का तैयारी करना चाह रहे हैं और या फिर jpsc को लेकर के वो कंसर्न जाहिर कर रहे हैं कि आने वाले एग्ज़ाम को मैं दूँगा। तो इसको लेकर के उनको बहुत कुछ नहीं पता है। जैसे कहने का मतलब है कि सिलेबस क्या है, किस तरह से एग्ज़ाम होता है, किस तरह से उन्हें तैयारी करना चाहिए ताकि उनका सिलेक्शन हो पाए। इन सारी चीज़ों को लेकर के इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा। और अगर कोई सवाल हो तो कमेंट्स कीजिएगा, वीडियो पसंद आता हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। हम बात कर रहे हैं jpsc के प्रिपरेशंस को लेकर के और उन सभी बिगनर्स के लिए जो फर्स्ट टाइम तैयारी कर रहे हैं, उनको कुछ भी पता नहीं है कि कौन सा बुक पढ़ना है, किस तरह से तैयारी करना है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा दोस्त कि सबसे पहले आप तो एक ग्रेजुएट हो, आप ग्रेजुएशन आपकी हो जानी चाहिए। और अगर आप ग्रेजुएशन के दौरान भी अगर आप सोच रहे हैं कि आने वाला जो jpsc का एग्ज़ाम है उसको मुझे देना है, तो उसके लिए सबसे पहले आप क्या कीजिए कि सबसे पहले सबसे पहले मैं सबसे पहले इसलिए बार बार बोल रहा हूँ, आप बेसिक बुक को पढ़ना स्टार्ट कीजिए। बेसिक बुक को अगर हम बात करें तो सबसे पहले क्या एनसीईआरटी का। और एनसीईआरटी में ही एक मेरे व्यूवर्स ने सवाल पूछा था कि सर एनसीईआरटी में सीबीएसई वाला पढ़ूँ या फिर आपका एनसीईआरटी जो है स्टेट स्टेट या फिर सेंट्रल वाला। देखिए यहाँ पे एनसीईआरटी में कंफ्यूज नहीं होइएगा। एक और यहाँ पे सवाल आता है कि सर ओल्ड एनसीईआरटी पढ़ूं या न्यू पढ़ूं, ये सवाल आता है कंफ्यूजन्स की। मैं आप लोगों को यहाँ पे कंफ्यूजन्स को दूर कर दूंगा। सबसे पहली बात है कि एनसीईआरटी बुक को पढ़ना है, चाहे आप स्टेट वाला पढ़िए सेंट्रल वाला पढ़िए, कोशिश कीजिए कि सेंट्रल वाला पढ़ने का। वैसे देखिए स्टेट गवर्नमेंट को भी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया है कि एनसीईआरटी का प्रिंट करके आप अपने स्कूल में उसे भेजें और उसे अवेलेबल कराएं। तो इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि स्टेट वाला पढ़ूँ या सेंट्रल वाला पढ़ूँ। आपको भी इनमें से एक पढ़ लीजिए, लेकिन ज़्यादातर आप सेंट्रल वाला ही प्रीफर कीजिए। अगर आपको जैसे झारखंड में आप रह रहे हैं तो आमतौर पर ज़्यादा सरकारी स्कूल में जो बुक्स होते हैं वो स्टेट वाला ही होता है, तो उसे भी आप रेफर करके पढ़ सकते हैं। अब इसमें से सर ओल्ड वाला पढ़ूँ या न्यू पढ़ूँ, कुछ भी ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं एनसीईआरटी से तो आप एक परसेंट ओल्ड वाला पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन ज़्यादातर कोशिश कीजिए कि एनसीईआरटी न्यू जो है उसे आप पढ़िए, एनसीईआरटी न्यू जो है उसे आप पढ़िए। क्यों मैं बता रहा हूँ ऐसा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे चेंजेस हुए हैं, चाहे वो सामाजिक क्षेत्र में हो, आर्थिक क्षेत्र में हो, भौगोलिक क्षेत्र में हो, तो उसमें से नए चीज़ों को ऐड किया हुआ है। आज देखिए वैश्वीकरण को लेकर के हो बात या फिर ग्लोबलाइजेशन को लेकर के हो बात, यानी ग्लोबलाइजेशन और वैश्वीकरण एक ही है मतलब, या फिर आपका ग्लोबल वार्मिंग को लेकर के हो बात, इन सब चीज़ों को भी यहाँ पे जोड़ा गया। तो यानी न्यू वाला को प्रेफर कीजिए, पहली बात। अब यहाँ पे पढ़ना कि कहाँ से कहाँ तक है सर, सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक के एनसीईआरटी को आपको हर हाल में पढ़ना होगा, हर हाल में पढ़ना होगा। और ऐसे नहीं पढ़ना कि केवल रीडिंग डाल देना है और पढ़ ली है उसके बाद हो गया सर मेरा एनसीईआरटी कंप्लीट, ऐसे नहीं पढ़ना है। एनसीईआरटी का हर एक चीज़ को, जैसे मान लीजिए सिक्स क्लास के फर्स्ट चैप्टर पढ़े तो उसका सारा इंपॉर्टेंट चीज़ों को आप क्रस्ट करके कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि ये आपका लॉन्ग समय तक चलेगा जब तक कि आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है।
हर एक सब्जेक्ट का, चाहे वो हिस्ट्री का हो, पॉलिटी का हो, इकोनॉमिक्स का हो, ज्योग्राफी का हो, इन्वायरमेंट का हो, साइंस का हो, ये सारे जो बुक हैं, इस सारे बुक का नोट्स बनाना स्टार्ट कर दीजिए। कमीशन में एक ऑफिसर बनना इतनी आसान नहीं है, आपको हर चीज़ को बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। अगर आपने एनसीईआरटी को सही से पढ़ लिया तो बहुत, ये बिगनर्स के लिए बोल रहा हूँ, या फिर अगर आप बिगनर्स हैं भी नहीं भी हैं फिर भी आपको एनसीईआरटी को पढ़ना ही पढ़ना है। दूसरी बात हम आपसे करना चाहेंगे कि अगर आप बिगनर हैं, आपको कुछ भी नहीं पता कि सर तैयारी कैसे करना है, क्या आपको मुझे कोचिंग लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, मैं इसमें बात करना चाहूँगा कि कोचिंग को लेकर के अगर आप में कोई कंसर्न है कि कोचिंग को करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि कोचिंग को लेकर के ज़्यादा आप हेक्टिक या हर्डल्स में नहीं रहिए। कोचिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। सेल्फ स्टडी जो है हमारा, सेल्फ स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है। कोचिंग के आप टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपके पास पैसे नहीं हैं बहुत ज़्यादा कोचिंग ज्वाइन करने के लिए, कोचिंग ज्वाइन नहीं कीजिए। आजकल ऑनलाइन बहुत ऐसे रिसोर्स अवेलेबल हैं जिसको लेकर के आप पढ़ सकते हैं। जीएस में केवल अंडरस्टैंड करना है आपको, बखूबी उसको देख करके पढ़ना है, अंडरस्टैंड। आजकल ऑनलाइन में पढ़ाते भी कैसे हैं, आप कोचिंग में जाइएगा तो किताब बुक नोट्स बुक रख करके आपको पढ़ा रहे हैं, समझा रहे हैं। अगर वो चीज़ें अगर खुद के अंदर डेवलप कर ली हैं, आप अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर ली हैं, तो कोचिंग की ज़रूरत नहीं है। आप सेल्फ स्टडी पर ज़्यादा फोकस कीजिए और सेल्फ स्टडी में आपको बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी भी आता है और मेहनत करने में मज़ा भी आता है कि हाँ मैं इस चीज़ को सीखा, मैं इस चीज़ को पढ़ा, मुझे अच्छा लगा। तो सेल्फ स्टडी, कोचिंग को बाद में, बाद में मतलब केवल और केवल टेस्ट सीरीज लगाने के लिए, क्वेश्चंस किस तरह से फ्रेम करता है मेंस के लिए, ऑब्जेक्टिव के लिए, इन सब चीज़ों को लिए। ये दो बात मैंने बताया। एनसीईआरटी को सबसे पहली बात है सेल्फ स्टडी, दूसरी बात है नोट्स, तीसरी बात है नोट्स बनाते हुए चलना है आपको, चाहे हर हाल में कुछ भी हो, नोट्स बनाते हुए चलना है। ये नोट्स आपका तब तक के लिए काम आएगा जब तक कि आपका सिलेक्शन नहीं हो जाएगा। और सिलेक्शन के बाद भी अगर आप चाहते हैं किसी को गाइड करना, किसी को पढ़ाना, किसी को आगे मार्गदर्शन के रूप में आप अपने आप को लीड करना, तो आपको वह नोट्स काम करेगा। यहाँ तक तीसरी बात समझ में आ गई। चौथी बात क्या है कि आपको डेली, डेली कम से कम चार से छः घंटा आपको पढ़ने की आदत आना। ये नहीं कि सर अभी बैठ गया हूँ तो छः घंटा तक बैठे रहे, सुबह में चार घंटा पढ़ लीजिए, तीन घंटा पढ़ लीजिए, शाम में पढ़ लीजिए, लेकिन आपको कंटिन्यूअसली और कंटिन्यूटी के साथ पढ़ना है, क्योंकि ये चीज़ आपको लगातार आपको पढ़ना है। अगर ये आपका कंटिन्यू नहीं रहा, ब्रेक होता रहा, तो ये क्या है ना, इसमें एयर ले लेगा। एयर लेने का मतलब है कि फिर वो फ्लक्चुएट करने लगेगा, वो बहुत ज़्यादा चीज़ें समझ में नहीं आएगा। तो आपको कंटिन्यू पढ़ाई करना है, सुबह शाम करना है, एकदम जिस तरह मेडिसिन लेते हैं ना, सुबह शाम सुबह शाम आपका हेल्थ सही रहता है। एग्जाम के लिए भी अगर आप बहुत हेल्दी और बहुत स्ट्रांग होना चाहते हैं, सुबह शाम आपको पढ़ना है इतना घंटा। ये सारी बातें थी। और इसमें कोई सवाल ऐसा हो जो आपको समझ में नहीं आ रहा हो, कमेंट्स करके पूछिएगा, मैं ज़रूर आप लोगों को बताने का, गाइड करने की कोशिश करता हूँ लगातार और करता ही रहूँगा। आप सिर्फ अपना प्यार देते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा।
और कोई सवाल हो, बिगनर्स हैं, नहीं समझ में आ रहा है, तैयारी करने में कोई बाधा हो, कोई कन्फ्यूजन हो, कोचिंग नहीं ले पा रहे हैं, कहीं भी दिक्कतें हैं, आप बेझिझक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, study plus के नाम से सर्च कीजिएगा, वहाँ से जुड़ जाइए। बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो मैं थोड़ा सा भी प्लेटफॉर्म को ब्रॉड करने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग जुड़ते जाइए, अपना प्यार देते रहिए, मैं कोशिश करूँगा हर हर दम आप लोगों को असिस्ट करने का। अभी तो मैं jpsc को लेकर के आप लोगों को असिस्ट कर रहा हूँ। अगर ये मेरा प्लेटफॉर्म थोड़ा सा बड़ा हो जाए then after we will move for the UPSC examination. But अभी फर्दर मैं बात करूंगा ओनली jpsc के लिए। चलिए, आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप लोग तैयारी कीजिए। मिलते हैं कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपने ख्याल रखिए। बाय।